आमेर या जयपुर के शासक राजा भारमल द्वारा अकबर की अधीनता क्यों स्वीकार की गई? अकबर के साथ में वैवाहिक संबंध क्यों स्थापित किए गए? राजा भारमल या बिहारीमल द्वारा अपनी पुत्री हरकाबाई या हरकूबाई या शाहीबाई या योधाबाई या मरियम उज्जमानी, जो भी नाम दिए गए हों, तो राजा भारमल या बिहारीमल द्वारा अपनी पुत्री का विवाह मुगल बादशाह अकबर के साथ में क्यों किया गया? तो देखिए, इन सारे कारणों को समझने के लिए हमको राजा भारमल यानी कि आमेर या जयपुर के जो शासक थे राजा भारमल सन पंद्रह सौ सैंतालीस से और पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी तक, उनके शासनकाल की राजनीतिक परिस्थितियों को समझना पड़ेगा। हमको चर्चा करनी पड़ेगी कि आखिर उस समय क्या राजनीतिक परिस्थितियां थी, ऐसी क्या राजनीतिक गतिविधियां हो रही थी, उनके समक्ष, राजा भारमल के समक्ष ऐसी क्या समस्याएं उत्पन्न हो रही थी जिसके कारण परिणाम स्वरूप उन समस्याओं के या उन परिस्थितियों के परिणाम स्वरूप राजा भारमल को अकबर की अधीनता स्वीकार करनी पड़ी हो और अपनी पुत्री का विवाह मुगल बादशाह अकबर से करना पड़ा हो। अब इस लेक्चर को मैं स्टार्ट करूं तो उससे पहले एक बार वहां मैं उस बात की चर्चा कर लेता हूं कि Jaipur riyasat या आमेर रियासत के लास्ट लेक्चर में हमने कहां स्टॉप किया था, फिर वहीं से इस लेक्चर को मैं उठा लूंगा। तो इससे पहले Jaipur riyasat का जो लास्ट लेक्चर था, पिछला जो पार्ट था, तो वहां मैंने आपके साथ लास्ट में यह डिस्कशन कर लिया था कि भारमल या बिहारीमल सन पंद्रह सौ सैंतालीस ईस्वी में आमेर के शासक बन गए थे। आमेर जो कि उस समय Jaipur riyasat की उस समय की राजधानी हुआ करती थी, यह मैं चर्चा कर चुका लास्ट लेक्चर में। इससे पहले थोड़ी सी मैंने यह भी चर्चा कर ली थी कि राजा भारमल या बिहारीमल किस प्रकार की कूटनीति चलते थे। एक अच्छे कूटनीतिज्ञ शासक थे कि उन्होंने अपने भतीजों को गद्दी से हटाकर और स्वयं आमेर का शासक बन गए थे, आमेर का राज्य प्राप्त कर लिया था। थोड़ी सी एक बार वापस चर्चा कर लेता हूं कि राजा भारमल के जो भतीजे थे, एक तो रतन सिंह और एक आसकरण। तो पहले रतन सिंह आमेर के शासक थे, लेकिन भारमल ने क्या किया कि रतन सिंह को गद्दी से हटाने के लिए आमेर के जो सामंत थे और रतन सिंह के जो छोटे भाई थे आसकरण, उनको अपनी ओर मिला लिया और यह कहना शुरू किया कि रतन सिंह जो है ये काफी विलासी प्रवृत्ति का है, राजकार्य ठीक से नहीं कर पा रहा, जो कि वास्तव में ऐसा था, क्योंकि हम ये जानते हैं कि रतन सिंह विलासी प्रवृत्ति के थे और उनके समय में ज्यादातर राज्य के जो डिसीजन लेते थे वो जैतसी रायमलोत लिया करते थे और फिर शेरशाह सूरी के समक्ष भी उन्होंने समर्पण कर दिया था रतन सिंह ने। तो इसी बात का लाभ उठाते हुए भारमल ने क्या किया कि उनके छोटे भाई आसकरण को और सामंतों को अपनी ओर मिलाकर यह कहा कि रतन सिंह को गद्दी से हटाकर और आसकरण को आमेर का शासक बना देना चाहिए और आस्करण को प्रेरित किया, आस्करण को उकसाया कि अपने भाई की हत्या कर दे, और आस्करण ने रतन सिंह की हत्या कर दी और आस्करण अगला शासक बन गया था। फिर हम ये जानते हैं कि भारमल ने आस्करण को भी गद्दी से हटा दिया कि ये भाई का हत्यारा है, और फिर भारमल स्वयं आमेर का शासक बन गया पंद्रह सौ सैंतालीस में। इसके ऊपर डिटेल से पिछले लेक्चर में मैं चर्चा कर चुका हूं। तो यहां तक लास्ट लेक्चर में हमारा हो गया था। अब राजा भारमल से संबंधित इस वीडियो या इस लेक्चर की शुरुआत मैं राजा भारमल की पुत्री हरकाबाई या हरकूबाई और मुगल बादशाह अकबर के मध्य जो विवाह हुआ था वहां से कर लेता हूं, और फिर हम समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर उस समय की क्या राजनीतिक परिस्थितियां थी। काफी डिटेल से समझाऊंगा जिसके कारण राजा भारमल को इस प्रकार का यह कदम उठाना पड़ा हो। तो पहले इस विवाह की चर्चा कर लेता हूं और उसके बाद फिर मैं आपको पास्ट की तरफ लेकर जाऊंगा, पीछे की तरफ लेकर जाऊंगा और सारी चीजों को इंटर रिलेट करते हुए बहुत अच्छे से आपको समझा दूंगा। तो बात है 6 फरवरी सन पंद्रह सौ बासठ ईस्वी की, और हम चलते हैं सांबर में, राजस्थान के सांबर में। यहां पर 6 फरवरी सन पंद्रह सौ बासठ ईस्वी को भारमल या बिहारीमल की पुत्री हरकाबाई या हरकूबाई या जो भी नाम मैंने अभी दिए थे आपको बताए थे, शाहीबाई या योद्धाबाई या मरियम उज्जमानी, इनकी शादी मुगल बादशाह अकबर के साथ में कर दी गई थी। ठीक है, अब यहां पर देखिए ये जो कच्छावा राजपूत और मुगल संबंध ये जो स्थापित हुआ, ये जो विवाह हुआ, तो एक तो ये विवाह राजा भारमल द्वारा अकबर के साथ में कराया गया, साथ ही साथ मुगलों की अधीनता यानी अकबर की अधीनता भी स्वीकार की गई और राजपुताना के राजा भारमल राजपुताना के ऐसे प्रथम शासक थे जिन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकार की। इसके तहत राजा भारमल ने अपने पुत्र एक तो भगवंत दास, अब कुछ जगह हमको भगवान दास भी देखने को मिलता है, वो समय आने पर मैं उसकी चर्चा करूंगा। तो राजा भारमल ने अपने पुत्र भगवंत दास और अपने पौत्र मान सिंह को अकबर की सेवा में भेज दिया, मुगल सेवा में भेज दिया, जहां पर उनको काफी प्रतिष्ठित पद भी दिए गए, सेना में अच्छी रैंक भी दी गई, काफी अच्छी मनसबदारी भी दी गई। तो मुगल और कच्छावा विवाह होने के परिणाम स्वरूप एक तो अकबर द्वारा राजा भारमल को पांच हजार की जात और पांच हजार की मनसबदारी दी गई। इसके अतिरिक्त अकबर द्वारा इनको अमीर उल उमरा की उपाधि भी दी गई और राजा की उपाधि भी दी गई। अब ये जो मुगल राजपूत विवाह हुआ तो इसके संबंध में हम एक बार चलते हैं पास्ट की ओर, क्योंकि यहां इस विवाह से पहले 20 जनवरी सन पंद्रह सौ बासठ ईस्वी को राजा भारमल ने सांगानेर में उपस्थित होकर, सांगानेर जो कि वर्तमान में राजस्थान की जयपुर जिले की एक तहसील है, तो सांगानेर में उपस्थित होकर अकबर के सामने उपस्थित होकर और अकबर की अधीनता स्वीकार की थी 20 जनवरी पंद्रह सौ बासठ ईस्वी को। और वहां सांगानेर में राजा भारमल ने अकबर के समक्ष जो उपस्थित हुए, अकबर के पास जो पहुंचे, तो इसमें एक व्यक्ति ने मध्यस्थता की थी, एक व्यक्ति ने मीडिएटर का काम किया था और वो था चगताई खां। यानी चगताई खां की मध्यस्थता से राजा भारमल वहां अकबर से मिले थे और अकबर की अधीनता स्वीकार की थी और उसके बाद फिर फरवरी में उन्होंने अपनी पुत्री का विवाह अकबर के साथ कर दिया था सांबर में। अब हमको इस पॉइंट को पकड़ना पड़ेगा कि 20 जनवरी पंद्रह को राजा भारमल ने या बिहारीमल ने अकबर की अधीनता क्यों स्वीकार की। अगर वो अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं करते तो क्या हो जाता? वैसे तो देखिए आपके मन में भी इस समय क्या विचार चल रहे होंगे वो मैं समझ सकता हूं, क्योंकि जो विचार मेरे मन में चल रहे हैं वैसे ही आपके मन में भी चल रहे होंगे, क्योंकि राजपुताना में ज्यादातर हम महाराणा प्रताप के संबंध में पढ़ना पसंद करते हैं, हम मारवाड़ के शासक राव चंद्रसेन के संबंध में पढ़ना पसंद करते हैं। लेकिन यह तो जरूरी नहीं है कि हर शासक की प्रवृत्ति या हर शासक एक जैसा ही हो। भाई सीधी सी बात है, अपने हाथ की आप उंगलियां देख लीजिए, पांच उंगलियां हैं, तो हो सकता है इसमें भी तर्क निकालने वाले निकाल लें कि सर पांच उंगलियां नहीं, चार उंगलियां और एक अंगूठा है, तो मोटा मोटा समझ लेना ये पांच उंगलियां हैं, तो ये पांचों उंगलियां हमारे हाथ की ही पांचों उंगलियां समान नहीं है। तो फिर राजस्थान तो बहुत बड़ा है, राजपुताना तो बहुत बड़ा है, बहुत सारी रियासतें, उन्नीस रियासतें और तीन ठिकाने हुआ करते थे जब राजस्थान का एकीकरण हो रहा था स्वतंत्रता प्राप्ति के समय। तो इतने राजे रजवाड़े हुआ करते थे, तो सबकी आप कैसे आपस में तुलना कर सकते हैं कि सारे शासक या सारे राजा एक जैसे हों। तो राजा भारमल के शासनकाल की क्या गतिविधियां रही होंगी उस समय, क्या राजनीतिक परिस्थितियां रही होंगी, वो हमको इनके संदर्भ में ही समझना पड़ेगा। और हो सकता है इनकी जगह यदि कोई दूसरा शासक भी होता तो शायद वो भी ऐसा ही करता जैसा इनके द्वारा किया गया हो। हो सकता है करता या हो सकता है ना भी करता। तो हमको इन सारी घटनाओं को समझने के लिए अब पीछे की तरफ जाना पड़ेगा, पास्ट की तरफ जाना पड़ेगा और इस विषय को उठाना पड़ेगा सन पंद्रह सौ सैंतालीस से, ताकि हमको सारी राजनीतिक परिस्थितियां समझ में आ जाएं कि राजा भारमल के समक्ष समस्याएं क्या थी। तो पंद्रह सौ सैंतालीस में हमको पता है कि भारमल ने आस्करण को गद्दी से हटाकर और आमेर का राज्य प्राप्त किया था। अब आस्करण को जब गद्दी से हटाया तो आस्करण यहां से निकलकर सीधे गया सलीम शाह के पास में। सलीम शाह जो कि शेर शाह सूरी का बेटा था, शेर शाह सूरी का पुत्र था, और सलीम शाह से आस्करण ने सहायता मांगी। तो सलीम शाह ने क्या किया, अपने सूबेदार हाजी खां पठान को आस्करण के साथ में भेज दिया। यानी कि अब आस्करण जो है वो हाजी खां पठान को लेकर आमेर की ओर आया और आमेर पर चढ़ाई शुरू कर दी। राजा भारमल के लिए समस्या खड़ी हो गई, लेकिन राजा भारमल की एक चीज आपको माननी पड़ेगी, वो बड़े कूटनीतिज्ञ थे। उन्होंने बड़ी ही चतुराई से और कूटनीति से इस युद्ध को टाल दिया और दोनों को सेटिस्फाई कर दिया। दोनों को, किसको, आस्करण को भी और हाजी खां पठान को भी।
तो भारमल ने क्या किया, हाजी खां को काफी पैसा दिया, धन दिया और हाजी खां को अपनी ओर मिला लिया। लेकिन आस्करण का क्या, क्योंकि हाजी खां तो आस्करण के साथ आया था ना, तो आस्करण को भी नरवर का क्षेत्र देकर और सेटिस्फाई कर दिया, संतुष्ट कर दिया। नरवर जो कि वर्तमान में आता है मध्य प्रदेश में, और नरवर उस समय कच्छावा शासकों के क्षेत्र के अंतर्गत ही आया करता था। तो यानी कि इस असंतुष्टि को, आस्करण की इस असंतुष्टि को राजा भारमल ने संतुष्टि में बदल दिया, उसको सेटिस्फाई कर दिया। लेकिन फिर भी यहां इस तरह की जब यह घटना हुई कि एक ही राज्य को प्राप्ति, राज्य को प्राप्त करने के लिए कोई व्यक्ति, उसी राज्य का कोई व्यक्ति जैसे आस्करण युद्ध की तैयारी कर रहा है, तो ऐसे में बाकी सामंतों को भी स्पेस मिल जाता है, वो भी अलग-अलग पक्ष ढूंढने लग जाते हैं, अलग-अलग पोल ढूंढने लग जाते हैं कि उनको किसका साथ देना है और किसके अगेंस्ट खड़ा होना है। यानी कि इस प्रकार से कहीं ना कहीं षड्यंत्रों का दौर अवश्य शुरू हो जाता है। तो इस समस्या का समाधान तो राजा भारमल ने कर दिया, लेकिन इसके कुछ समय बाद फिर एक और प्रॉब्लम खड़ी हो गई, और वो प्रॉब्लम खड़ी हो गई सूजा के कारण। अब ये सूजा कौन थे? तो ध्यान करो, पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि आमेर के जो शासक थे पृथ्वीराज कच्छावा, तो पृथ्वीराज कच्छावा के बाद अगले शासक कौन बने थे? उनके पुत्र पूर्णमल, और पूर्णमल के ही पुत्र थे कौन? सूजा। अब पूर्णमल के साथ क्या हुआ था उसकी चर्चा पिछले लेक्चर्स में मैं कर चुका हूं, तो मैं सूजा पर अपना ध्यान केंद्रित करता हूं। तो सूजा जो है अब ये राज्य के अधिकार के लिए खड़ा हो गया। पूर्णमल का बेटा था सूजा, और इसने कहा कि आमेर रियासत पर तो मेरा अधिकार है, इसीलिए आमेर रियासत का राजा मुझे ही होना चाहिए। तो सुजा ने आमेर राज्य की प्राप्ति के लिए और वो पहुंचा मेवात। मेवात का एक सूबेदार था, गवर्नर था, जिसका नाम था मिर्जा सरफुद्दीन या शरीफुद्दीन। अब ये मिर्जा सरफुद्दीन कौन था? ये अकबर द्वारा मेवात का गवर्नर नियुक्त किया गया था, यानी कि अकबर का, मुगल बादशाह अकबर का ये अधिकारी था। तो सुजा मेवात पहुंच गया था। मेवात जो कि वर्तमान में अलवर भरतपुर के क्षेत्र को मेवात कहा जाता है। मेव लोगों के ज्यादा बाहुल्य होने के कारण इस क्षेत्र को मेवात कहा गया, ठीक है। तो मेवात का गवर्नर कौन था? मिर्जा सरफुद्दीन। और सुजा अपनी सहायता के लिए सरफुद्दीन के पास में पहुंच गया। अब पहुंच गया तो उन दोनों के मध्य कोई ना कोई बात या कोई ना कोई संधि तो अवश्य हुई होगी ना। तो एक प्रकार से सुजा ने सरफुद्दीन यानी कि अप्रत्यक्ष तौर पर अकबर की अधीनता स्वीकार की होगी, उनकी शर्तों को माना होगा, कोई ना कोई तो उनके मध्य बात हुई होगी, तभी तो सरफुद्दीन उसकी सहायता करने को लेकर तैयार हुआ, ठीक है। तो सरफुद्दीन ने उसकी सहायता की और अपनी सेना भेज दी आमेर की ओर सन पंद्रह सौ अट्ठावन ईस्वी में। अब पंद्रह सौ अट्ठावन ईस्वी में जब सरफुद्दीन की सेना आमेर की ओर आई तो भारमल को पहाड़ों में जाकर छिपना पड़ा, यानी भारमल के समक्ष अब बड़ी समस्या उत्पन्न हो गई, ठीक है भैया। इसके बाद, इसके तीन साल बाद पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में सरफुद्दीन स्वयं आया आमेर की ओर, आमेर पर उसने चढ़ाई शुरू कर दी। तो यहां पर भारमल ने फिर से कूटनीति से इस युद्ध को, इस आक्रमण को टालने का प्रयास किया। और भारमल ने सरफुद्दीन को युद्ध न करने के बदले में बहुत बड़ी धनराशि देने की बात कही। लेकिन भारमल जब उस समय ये बड़ी धनराशि नहीं दे पाए तो सरफुद्दीन ने भारमल के तीन व्यक्तियों को अमानत के तौर पर या धरोहर के तौर पर अपने पास में रख लिया। अब ये तीन व्यक्ति कौन थे? तो इसमें एक तो थे भारमल के पुत्र जिनका नाम था जगन्नाथ। भारमल के और भी पुत्र थे, दस उनके पुत्र थे, जिनकी चर्चा मैं समय आने पर टाइम टू टाइम करता रहूंगा, जहां पर उनका जिक्र आएगा। तो तो मिर्जा सरफुद्दीन ने भारमल के तीन व्यक्तियों को अपने पास में अमानत या धरोहर के तौर पर रख लिया। ये कौन थे? एक तो भारमल के पुत्र थे जिनका नाम था जगन्नाथ, इसके अतिरिक्त आस्करण के पुत्र थे जिनका नाम था राज सिंह। आस्करण वही व्यक्ति जिनको हटाकर भारमल आमेर के शासक बने थे, लेकिन बाद में फिर आस्करण को नरवर का या नरवर जो कि मध्य प्रदेश में आता है, नरवर का क्षेत्र देकर फिर सेटिस्फाई कर दिया था। तो आमेर के शासक भारमल और आस्करण के संबंध अच्छे स्थापित हो गए थे। तो ये जो राज सिंह है उन्हीं आस्करण के पुत्र थे, ठीक है। तो आस्करण के पुत्र राज सिंह और जोबनेर के एक ठाकुर थे जगमाल, जिनके पुत्र थे खगार। तो इन तीन व्यक्तियों को सरफुद्दीन ने अमानत के तौर पे अपने पास में रख लिया, ठीक है भैया। लेकिन अब आप जरा समझना, एक बार स्थिति पर गौर करना कि सुजा अभी भी लगातार आमेर का राज्य प्राप्त करने के लिए प्रयासरत है। वो लगातार प्रयास कर रहा है कि आमेर का शासक वो बन जाए, इसीलिए तो वो सरफुद्दीन के पास में पहुंचा। सरफुद्दीन से कोई ना कोई बात की होगी, कुछ ना कुछ संधि की होगी। सरफुद्दीन ने एक बार उसके लिए आमेर पर सेना भेजी, एक बार वो स्वयं आमेर की ओर, आमेर की ओर आया। यानी कि अब घर के लोग आपस में लड़ रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में राज्य का जो माहौल है वो बड़ा अस्थायी सा हो जाता है, संकटों वाला माहौल हो जाता है कि घर के लोग लड़ रहे हैं तो राजा को अपनी कुर्सी को बचाए रखने और बनाए रखने में बहुत बड़ी समस्या आती है। और ऐसे में उन लोगों के लिए भी अनुकूल अवसर पैदा हो जाता है जो बाहर के हों। तो यहां पर थोड़ा सा आप गौर करना कि कच्छावा राजपूतों ने आमेर का जो ये क्षेत्र है, आमेर हुआ या जमवा जमवा रामगढ़ का क्षेत्र हुआ, ये सारा क्षेत्र किन से जीता था? मीणाओं से। तो इसीलिए अब जब भारमल के समय इस प्रकार की ये स्थिति उत्पन्न हुई, सुजा अब जब आमेर राज्य प्राप्ति के लिए आमेर पर आक्रमण की योजना बना रहा है, तो ऐसे में अब मीणाओं ने भी जगह जगह विद्रोह करने शुरू कर दिए और उन्होंने भी आमेर को वापस प्राप्त करने की तैयारी शुरू कर दी। तो भारमल के लिए देखो अब बड़ी मुश्किल स्थिति पैदा हो गई। यह बात तो क्लियर थी कि सुजा यदि मिर्जा सरफुद्दीन के माध्यम से अकबर के पास में पहुंच जाएगा तो अकबर अपनी स्वीकृति सुजा को दे देगा आमेर राज्य के लिए, और सरफुद्दीन को वो पहले ही अपनी तरफ मिला चुका। तो ये बात तो क्लियर है ना कि अकबर का अगर कोई अधिकारी <clears throat> जो कि सरफुद्दीन है, कि अकबर का अधिकारी अगर सरफुद्दीन सुजा की सिफारिश अकबर से कर देगा तो अकबर बड़ी आसानी से अपनी स्वीकृति सुजा को दे देगा। तो इसीलिए इन सारी परिस्थितियों के कारण, इन सारी राजनीतिक समस्याओं के कारण, उस समय की पृष्ठभूमि में ये जो सारी गतिविधियां हो रही थी, इसी के कारण अब भारमल को मजबूर होकर अकबर के समक्ष अधीनता स्वीकार करने के लिए उपस्थित होना पड़ा, क्योंकि भारमल के दिमाग में भी यह चीज क्लियर थी कि सुजा अकबर के पास में पहुंचे उससे पहले मैं ही अकबर के पास में पहुंचकर अकबर की अधीनता स्वीकार कर लेता हूं। अब थोड़ा सा आप ध्यान देना कि अकबर तक पहुंचने के लिए भारमल ने ये जो प्रयास हैं ये पहले से ही आरंभ कर रखे थे। तो इसके लिए मैं फिर से आपको थोड़ा सा पास्ट की ओर लेकर चलता हूं कि जब भारमल ने आस्करण को गद्दी से हटाया था तो उस समय आस्करण किसको लेकर आया था? हाजी खां पठान को। और फिर यह मैंने आपको बताया था कि हाजी खां पठान को काफी पैसा भारमल ने दिया था, आस्करण को भी नरवर का क्षेत्र दे दिया था, यानी दोनों को सेटिस्फाई कर दिया था। तो भारमल ने हाजी खां पठान से भी अच्छे संबंध स्थापित कर लिए थे, यानी कि दोनों की मित्रता हो गई थी। और इसी मित्रता का लाभ भारमल ने उठाया अकबर तक पहुंचने के लिए। कैसे? तो भैया बात है सन 1556 ईस्वी की। <clears throat> 1556 ईस्वी में हाजी खां पठान ने नारनौल के क्षेत्र को घेर लिया। अब नारनौल का उस समय जो सूबेदार था, जो अधिकारी था, वो था मजनू खां। तो वहां पर देखिए मजनू खां को जब हाजी खां पठान ने घेर लिया तो भारमल की मध्यस्थता के कारण ही, भारमल के कहने से ही हाजी खां ने अपनी सेना वहां से हटाई, जिसके कारण अब मजनू खां से भी भारमल के अच्छे संबंध, अच्छे संपर्क स्थापित हो गए। और इसका फायदा भारमल को कब मिला? जब अकबर युद्ध करता हुआ और बैरम खां की सहायता से दिल्ली तक पहुंचा। मैं अकबर के बारे में ज्यादा डिटेल से चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि यह विषय जयपुर या आमेर रियासत का है। जब यदि कभी बाद में मैं मुगल रियासत अगर पढ़ाऊंगा तो वहां पर इस संबंध में मैं चर्चा कर लूंगा मुगलों के संबंध में। मैं वापस पॉइंट पर आ जाता हूं। तो हाजी खान ने जब सेना हटाई तो इसके कारण भारमल की छवि मजनू खां के दिमाग में अच्छी बन गई, मजनू खां के और भारमल के अच्छे संबंध हो गए। और जब अकबर दिल्ली पहुंचा तो मजनू खां ने भारमल की सिफारिश अकबर से की थी। तो 1556 में ही, ध्यान रखना, दिसंबर 1556 में ही मजनू खां की मध्यस्थता से भारमल अकबर से मिले थे। कहां पर? दिल्ली में जाकर मिले थे। और वहां ऐसा भी बताया जाता है कि जब वो दिल्ली में मिले तो उस समय अकबर एक हाथी पर बैठा हुआ था, वो बड़ा गुस्सैल हाथी था और वो कंट्रोल से बाहर हो गया था, जिसको भारमल और उसके साथियों ने कंट्रोल में किया था, जिसके कारण अकबर भारमल से काफी प्रभावित हुआ था।
ऐसा बताया जाता है। तो 1556 में राजा भारमल अकबर से पहले ही मिल चुके थे दिल्ली में मजनू खां की मध्यस्थता से, यानी कि कहीं ना कहीं संपर्क तो स्थापित हो रहा था भारमल के अकबर के अधिकारियों के साथ में। अब बाद में जब सुजा का प्रभाव आमेर पर बढ़ता जा रहा था, यानी सुजा जब यह प्रयास कर रहा था अकबर के ही अधिकारियों के माध्यम से, सरफुद्दीन के माध्यम से, तो फिर भारमल को अब मजबूर होकर 20 जनवरी सन पंद्रह सौ बासठ ईस्वी को सांगानेर में, सांगानेर जो कि वर्तमान में जयपुर में आता है, सांगानेर में उपस्थित होकर अकबर की अधीनता स्वीकार करनी पड़ी। अब अकबर सांगानेर कैसे आया था? तो देखिए उस समय अकबर जो है वो तीर्थ यात्रा पर निकला हुआ था, वो अजमेर जा रहा था ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर, और जब वो जा रहा था तो रास्ते में कुछ समय के लिए सांगानेर में, सांगानेर में रुका, और यहां पर जो व्यवस्था की थी वो राजा भारमल के द्वारा की गई थी, अच्छी व्यवस्था की गई थी। और फिर चगताई खां के माध्यम से राजा भारमल उनके समक्ष उपस्थित हुआ, अकबर के समक्ष, और अधीनता स्वीकार कर ली। और साथ ही साथ फिर अकबर से यह भी कहा कि मेरे जो तीन व्यक्ति हैं वो सरफुद्दीन के पास में अमानत के तौर पर या धरोहर के तौर पर हैं, तो कृपया आप उनको भी छुड़ाने का आदेश दीजिए। तो जब अकबर अजमेर से वापस लौटा तो उसने सरफुद्दीन को आदेश दिया, जिसके कारण सरफुद्दीन ने भारमल के उन तीनों व्यक्तियों को छोड़ दिया था। और फिर बाद में 6 फरवरी पंद्रह सौ बासठ ईस्वी को अकबर ने सांबर में, सॉरी भारमल ने सांबर में अपनी पुत्री हरकाबाई या हरकूबाई या योधाबाई या शाहीबाई और बाद में जिनको मरियम उज जमानी भी कहा गया, उनकी शादी अकबर से कर दी। और इन्हीं की जो संतान थे वो थे सलीम, जो कि बाद में जहांगीर के नाम से मुगल बादशाह बने। अब देखिए यहां पर भारमल की जो पुत्री है इनका नाम जो ये शाही बाई बताया गया है, तो भाई हरकाबाई या हरकूबाई तो था ही। अभी मैं थोड़ी सी इस विवाह पर भी चर्चा करना चाह रहा हूं आपके साथ में। तो हरकाबाई या हरकूबाई तो बताया गया ही है, इसके नाम को लेकर एक पिक्चर भी आई थी <clears throat> जोधा अकबर, तो उसमें इसके नाम को लेकर काफी विवाद था। तो वहां जोधाबाई कौन थी इसके संबंध में मारवाड़ रियासत के जो लेक्चर थे वहां पर मैंने आपके साथ चर्चा की थी कि मारवाड़ के जो शासक थे मोटा राजा उदय सिंह, तो उनकी पुत्री का नाम था जोधाबाई, और उस जोधाबाई का विवाह हुआ था अकबर के पुत्र सलीम से, यानी कि जहांगीर से। तो यहां ये जो भारमल की पुत्री है इनका नाम है हरकाबाई या हरकूबाई। और अगर आप बीकानेर अभिलेखागार जाएं तो वहां पर वंश वृक्ष में जो जानकारी दी गई है उसके अनुसार इनको शाही बाई भी कहा जाता है, <clears throat> इसके अतिरिक्त योधाबाई भी कहा जाता है। तो अब ये जो विवाह हुआ भारमल की पुत्री और अकबर के मध्य, तो देखिए इसकी प्रशंसा ज्यादातर व्यक्तियों के द्वारा नहीं की, यानी कुछ एक व्यक्ति ही ऐसे हैं जिनके द्वारा भारमल के इस कदम की प्रशंसा की गई हो। बाकी ज्यादातर इतिहासकारों ने, लेखकों ने या कवियों ने उस समय के जो रहे हों और उनके बाद के जो रहे हों, भारमल के बाद के, सबने भारमल के इस कदम की काफी आलोचना की है।
लेकिन अगर डॉक्टर त्रिपाठी की हम बात करें तो उन्होंने भारमल के द्वारा उठाए गए इस कदम की सराहना की है और गोपीनाथ शर्मा भी ये कहते हैं कि भारमल का इस प्रकार का ये जो कदम उठाया गया था इसमें उनकी दूरदर्शिता थी, क्योंकि यदि वो ऐसा कदम ना उठाते तो ये बात तो क्लियर है कि पूरणमल का जो पुत्र है सुजा, वो पहले से ही अकबर के अधिकारी के पास में पहुंच चुका था और अकबर का अधिकारी मिर्जा सरफुद्दीन उसकी सहायता भी कर रहा था। तो यदि सुजा अकबर के पास में पहुंच जाता और मिर्जा सरफुद्दीन उसकी सिफारिश अकबर से कर देता तो इस बात की तो प्रबल संभावना थी, लगभग लगभग संभावना थी कि अकबर अपने अधिकारी की बात मानता ही मानता और सुजा को आमेर का शासक स्वीकार कर लेता। इसीलिए अकबर राजा भारमल ने यह दूरदर्शिता दिखाई और मुगल और राजपूत संबंध स्थापित किए। अब यह ध्यान रखना, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में देखो जितने भी क्वेश्चन आए तो इन सारे लेक्चर्स में से जो जो बातें हैं वो आप देख लेना, कहां से कौन कौन से प्रश्न बन सकते हैं, कौन कौन से उनके जवाब बन सकते हैं, क्योंकि मैं आपको कंप्लीट सारी जानकारी यहां पर दे रहा हूं। अब लेक्चर देखने के साथ साथ प्रश्न और उत्तर, उनके उत्तर ढूंढने की थोड़ी बहुत मेहनत आप लोग भी कर लेना। अब राजा भारमल से संबंधित मैं एक विषय पर और चर्चा करता हूं और उसके बाद फिर इस लेक्चर को मैं समाप्त करूंगा। देखिए, मैं बात करता हूं 1570 के नागौर दरबार की। ज्यादा डिटेल से चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि मारवाड़ रियासत का जो पार्ट था वहां पर काफी डिटेल से मैं चर्चा कर चुका था। लेकिन फिर भी राजा भारमल के सहयोग से ही अकबर ने सन 1570 में नागौर में कुछ समय के लिए अपना दरबार लगाया था, जिसको नागौर दरबार कहा गया था। उस नागौर दरबार को लगाने का उद्देश्य यही था कि अकबर ये जान सके कि राजपुताना के कौन-कौन से ऐसे शासक हैं जो अकबर की अधीनता स्वीकार करना चाहते हैं या अकबर से मित्रवत संबंध स्थापित करना चाहते हैं, और ऐसे कौन-कौन से शासक हैं जो अभी भी अकबर का विरोध या अकबर का प्रतिरोध जारी रखना चाहते हैं। तो यानी राजपुताना के शासकों की मनोवृत्ति भांप लेने के लिए अकबर ने सन 1570 में नागौर का दरबार लगाया था, जिसमें राजपुताना के काफी शासक वहां उपस्थित भी हुए थे। अब वहां ज्यादा डिटेल से जाने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि मारवाड़ रियासत का वो लेक्चर देख लेना, क्योंकि वापस अगर मैं वही बात दोहराता रहूंगा तो लेक्चर्स जो हैं वो काफी लंबे हो जाएंगे। तो देखिए, अब राजा भारमल की सन 1573 ईस्वी में मृत्यु हो गई थी और भारमल के पश्चात उनके जो बड़े पुत्र थे भगवंत दास, और काफी जगह हमको भगवान दास भी देखने को मिलता है, वो आमेर के अगले शासक बने सन 1573 से और 1589 ईस्वी तक। अब वो भगवंत दास थे या भगवान दास थे, इस संबंध में मैं सारे सोर्सेज आपके समक्ष रख दूंगा कि कौन-कौन से सोर्सेज हैं वो उनको भगवंत दास या भगवान दास बताते हैं। और फिर मानसिंह के संबंध में भी मैं चर्चा करूंगा क्योंकि मानसिंह के पिता का नाम भी कई जगह भगवंत दास बताया हुआ है, कई जगह भगवान दास बताया हुआ है, कुछ जगह ये बताया हुआ है कि मानसिंह जो है वो गोद आए थे, यानी कि दत्तक पुत्र थे। ये सब पार्ट रहेगा नेक्स्ट लेक्चर का। Thank you.